Hello everyone, welcome to StudyIQ। और StudyIQ के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे all state all state PCS के क्वेश्चन, जो हमारे पास्ट ईयर क्वेश्चन है। डिफरेंट डिफरेंट PCS exam से मैंने क्वेश्चन लिए हैं और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं सेट नंबर 3, जिसको लेके आ रहा हूं मैं। मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. सो आगे बढ़ते हैं। आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के साथ जुड़ सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर सारी पीडीएफ शेयर कर दिए थे। ट्विटर के ऊपर मुझे फॉलो कर सकते हैं and this is my Gmail I D link. यहाँ पे अपने डाउट, अपने exam पेपर मुझे सेंड कर सकते हो। और आपको मैं बता दूं कि आप मेरे दो कोर्स जो है StudyIQ ऐप के ऊपर है, तो आपको करना क्या है, पहले तो प्ले स्टोर से जो है आपको StudyIQ ऐप डाउनलोड करनी है और या फिर आप नीचे एक कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जो है क्लिक करके जो है कोर्स को मतलब परचेज कर सकते हैं। प्ले स्टोर से डाउनलोड हो जाएगी ऐप, होम पेज नजर आएगा। तो ऐसे आपको ऊपर 10,000 MCQ और नीचे बेस्ट सेलिंग कोर्स के अंदर GS कोर्स नजर आएगा। आपको स्क्रीन को थोड़ा सा इधर स्क्रॉल करना पड़ेगा दोनों की तरफ, ठीक है। तो आपको ये कोर्स नजर आएंगे, तो आप इस कोर्स को भी परचेज कर सकते हैं, इस कोर्स को भी। अगर आप बिगनर हैं, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो आप GS कोर्स स्टार्ट कीजिए। अगर आपकी थियोरी थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग है तो आप 10,000 MCQs का कोर्स परचेज कर सकते हैं। तो देखेंगे आज हमारे लेक्चर के अंदर पहला क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए पहला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, identify the organ which is situated on the both side in the human body. मतलब हमारे बॉडी के दोनों अंगों, जो मतलब बॉडी के दोनों जगह के ऊपर, दोनों तरफ जो हैं वो कौन सा अंग इसमें से स्थित है ऑप्शन में से। तो पहले देखिए जी, स्प्लीन अगर मैं बात करूं तो स्प्लीन तो जो है आपका लीवर के पास होता है और स्प्लीन प्लीहा जिसे आप कहते हैं, this is called blood bank of the body. Blood bank इसको कहा जाता है, blood bank of the body, ठीक है। तो ये तो नहीं है। लीवर की बात करें तो लीवर जो है सबसे बड़ी लार्जेस्ट ग्लैंड है हमारी बॉडी की, largest gland of the body. And the second thing is कि लार्जेस्ट ग्लैंड होने के बावजूद भी जो है इसके अंदर जो है हमारी मैक्सिमम रीजनरेशन पावर देखने को मिलती है, दोबारा से बनने की शक्ति यहाँ पे है। और यूरिया जो होता है यहाँ पे बनता है और ग्लाइकोजन जो है हमारी बॉडी के अंदर यहाँ पे स्टोर होता है लीवर के अंदर। यूरिनरी ब्लैडर कुछ भी नहीं है। Kidney is the right answer. क्यों? किडनी जो है दोनों तरफ वो देखने को आपको मिलती है, किडनी जिसे आप वृक्क भी कह देते हैं, ठीक है। तो ये होती है किडनी और द किडनी के दोनों साइड है ये वाली चीज़ें, ठीक है। किडनी है और किडनी का एक स्ट्रक्चरल यूनिट कौन सा होता है, नेफ्रॉन कहते हैं उसको। नेफ्रॉन इज अ स्ट्रक्चरल और functional unit of kidney, this is very important. और एवरेज वेट कितना होता है, 140 ग्राम एक किडनी का, तो 140 ग्राम इज एवरेज वेट। तो answer is C option. Next question है जी, in which cities are the summer Olympics game 2024 to be held. 2024 के समर ओलंपिक्स जो हैं वो कहाँ पे खेलने को देखने को मिलेंगे। देखिए पहली बात तो अगर मैं बात करूँ तो 2020 का था, अब तो जो थोड़ा सा पंगा है, देखेंगे कब होंगे ये। तो 2020 के तो टोक्यो के अंदर होने वाले थे, ठीक है। और 2024 का क्वेश्चन है तो 2024 का तो डिसाइड ही है वैसे अभी तक तो, जब अगर बाई चांस चेंज हो गया तो वो बाद में देखेंगे, लेकिन अभी तक तो डिसाइड है 2024 के जो होंगे वो पेरिस के अंदर होंगे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। और प्लस एक चीज़ और आपको मैं बता देता हूँ कि विंटर ओलंपिक्स भी होने वाले हैं। विंटर ओलंपिक्स होंगे 2022 के अंदर, 2022 के अंदर। और ये होंगे कहाँ पे? बीजिंग चाइना के अंदर। कहाँ पे? बीजिंग चाइना के अंदर, ठीक है। और one more question is there कि international Olympic committee, international Olympic committee जो है कि इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? इसके हेडक्वार्टर हैं लॉसेन के अंदर, लॉसेन स्विट्जरलैंड के अंदर। ये चीज़ ध्यान रखना है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, Paris is the correct answer. Next question, very important. In the context of India, which of the following principles are implied institutionally in the parliamentary government? यानी कि संसदीय सरकार में इनमें से कौन सा जो पॉइंट है वो इम्प्लाई किया जाता है, कौन सा पॉइंट जो है निहित है और कौन सा अप्लाई होता है। तो पहला पॉइंट देखिए, members of the cabinet are the members of the parliament. बिल्कुल जी, जितने कैबिनेट के मंत्री होते हैं वो सारे के सारे पार्लियामेंट के मेंबर देखने को मिलते हैं और कैबिनेट जो होती है highly decision high decision making body होती है। दूसरा है members hold the office till they enjoy the confidence in the parliament, यानी कि sorry ministers hold the office. Minister यानी कि कोई भी आपका मिनिस्टर लगा लो, होम मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर, ये वो अपने ऑफिस में अपने जो सीट के ऊपर तब तक बैठा रहता है जब तक कॉन्फिडेंस मिलता है पार्लियामेंट का। तो ये भी पॉइंट आपका बिल्कुल सही है। और पार्लियामेंट का जो कॉन्फिडेंस मिलना चाहिए, कॉन्फिडेंस जो है एग्जैक्ट मतलब क्या होता है, मेजोरिटी, बहुमत की बात चलती है, बहुमत की, क्लियर, बहुमत की। तो ये आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है cabinet is headed by the head of the state. ये पॉइंट गलत है, हेड ऑफ द स्टेट नहीं, हेड ऑफ द स्टेट तो कौन होते हैं, प्रेसिडेंट होते हैं, राष्ट्रपति होते हैं। लेकिन कैबिनेट की मीटिंग जितनी भी होती हैं वो सारी की सारी प्राइम मिनिस्टर द्वारा चेयर करी जाती हैं। तो इसलिए जो आंसर तीसरा पॉइंट बनेगा वो गलत बनेगा। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा। Answer is one and two only. और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जितनी भी कैबिनेट मीटिंग्स होती हैं वो मैंने आपको बताया कि कैबिनेट कमेटीज जितनी भी होती हैं वो प्राइम मिनिस्टर द्वारा चेयर करी जाती हैं, लेकिन एक कमेटी है parliamentary affair committee, parliamentary affairs committee. तो पार्लियामेंट्री अफेयर्स कमेटी जो होती है वो होम मिनिस्टर द्वारा है, है, मतलब हेड करी जाती है, यूनियन होम मिनिस्टर द्वारा, ठीक है। बाकी सारी कमेटीज को प्राइम मिनिस्टर हैंडल करता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, A option is the correct answer. Next question, the governor general of India was given the title of viceroy for the first time in. देखिए गवर्नर जनरल को एडिशनल वाइसरॉय का टाइटल मिला था, ये कब मिला था? ये तब मिला था जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 पास किया गया था, जिसको आप क्या कहते हैं, गुड गवर्नेंस एक्ट भी कहते हैं, गुड गवर्नेंस एक्ट और सुशासन का नियम जिसे में आप कहते हैं, जिसमें क्वीन ने जो है एक क्वीन ने पावर ले ली थी, जो है सारी पावर क्वीन के पास थी, और क्वीन ने तीन प्रोक्लेमेशन दी थी कि हाँ इक्वलिटी दी जाएगी, सबको समानता, धर्म के काम में कोई दखलंदाजी नहीं करी जाएगी, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स को अबॉलिश किया जाएगा, यानी कि हड़प नीति के सिद्धांतों को खत्म किया जाएगा। और प्लस इन्होंने बोल दिया था कि गवर्नर जनरल को एडिशनल एक टाइटल मिलेगा जिसे आप वाइसरॉय कहेंगे, ठीक है। और प्लस वाइसरॉय जो है आंसरेबल होगा सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को, जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होगा वो इंडियन हाउस में बैठेगा, और इंडियन हाउस कहाँ पे होगा, लंदन के अंदर, और इंडियन हाउस के अंदर लंदन के अंदर ये बैठ के काम करेगा, और ये आगे इसको, इसको, इसको जवाब देगा, ये आगे क्वीन को जवाब देगा। तो ये हायरार्की इन्होंने बोली थी गुड गवर्नेंस एक्ट के अंदर। बात ये है अब कि गवर्नर जनरल वाइसरॉय कौन से ईयर में बना, तो आंसर क्या बनेगा, 1858 के अंदर।
और कौन बना था पहला गवर्नर जनरल, पहला लास्ट गवर्नर जनरल और पहला वाइसरॉय? तो वो थे लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। लॉर्ड कैनिंग वही पर्सन है जिसके टाइम पे 1857 रिवोल्ट देखने को आपको मिला था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B option 1858 is the correct answer. Next question, name the famous Indian painter who was who was honoured with the Kaisar Hind gold medal by the British viceroy of Indian India Lord Curzon. Lord Curzon द्वारा कौन से इंडियन पेंटर को जो है केसर हिंद का टाइटल मिला था? तो ये किसको टाइटल मिला था? ये मिला था राजा रवि वर्मा जी को मिला था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? C option, Raja Ravi Varma is the correct answer. C option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। लॉर्ड कर्जन वही है जिन्होंने बंगाल पार्टीशन किया था, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को बंगाल विभाजन किया था। और यहाँ पे जैसे जामिनी रॉय हैं, तो जैमिनी रॉय जो हैं ये भी पेंटर हैं, ठीक है। और one more is Abanindranath Tagore. Abanindranath Tagore is very very important क्योंकि इन्होंने भारत माता पेंटिंग बनाई थी। भारत माता की पेंटिंग बनाने वाले पहले शख्स तो थे अबिंद्रनाथ टैगोर थे। और राजा रवि वर्मा के बारे में हो गया। और उसके बाद है नंदालाल बोस। नंदालाल बोस जो हैं ये एक ऐसे पहले पर्सन बने हैं जो Indian society of Indian society of oriental art, Indian society of oriental art oriental art 1907 में ये पहले इंडियन इंडियन पर्सन थे जिनको स्कॉलरशिप मिली थी Indian oriental society of oriental arts के अंदर। और ये जो है नंदालाल बोस जो है हिंदुस्तान पेंटिंग के लिए जो है जाने जाते हैं, मतलब उन्होंने हमारे देश के लिए काफ़ी पेंटिंग्स बनाई हैं और हमारे जोनर की जो है पेंटिंग्स बनाई हैं। और प्लस एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा, Indian Indian society of oriental art जो है ये किसने स्टार्ट किया था? 1907 में ही स्टार्ट किया था। वो दो पर्सन थे, एक थे गगेंद्र नाथ टैगोर, इट्स गगेंद्र नाथ टैगोर, और दूसरे पर्सन थे अबेंद्र नाथ टैगोर जिन्होंने भारत माता की पेंटिंग बनाई थी, अबेंद्र नाथ टैगोर, ठीक है। ये दो पर्सन थे और पहला पक्ष, शख्स जिसको स्कॉलरशिप मिली थी वो थे नंदालाल बोस। तो इस क्वेश्चन के जो आंसर बनेगा वो बनेगा C option, Raja Ravi Varma is the correct answer, जिसको लॉर्ड कर्जन द्वारा जो है केसरी हिंद का टाइटल मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, With reference to the food chains in the ecosystem, consider the following statement. पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य खाद्य श्रृंखला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करो कि इनमें से कौन सा कथन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट है, करेक्ट है कौन सा सही है। पहले पॉइंट देखिए जी, a food chain illustrate the order in which chain of organism feed upon each other. बिल्कुल जी, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट बताता है क्योंकि फूड चेन के अंदर क्या होता है, जैसे ग्रास होती है तो ग्रास को ग्रास हॉपर खाता है, ठीक है, ग्रास हॉपर खाता है और ग्रास हॉपर को आगे स्नेक खा लेता है, ठीक है, और स्नेक आगे हॉक को खा, स्नेक जो स्नेक को कौन खाता है, हॉक। तो ये एक तरह की फूड चेन बनती है। ये तो आपका बिल्कुल पॉइंट आपका बिल्कुल जायज़ है, सही पॉइंट है। दूसरा पॉइंट देखिए, food chains are found within the population of a species, यानी कि जो विद इन द पॉपुलेशन के अंदर ही ये फूड चेन देखने को मिलती है। ये पॉइंट गलत है। क्यों? फॉर एग्जांपल जो पर्सन है मैन, मैन मैन को थोड़ा खाएगा, ह्यूमन ह्यूमन को थोड़ा खाएगा, ये इंपॉसिबल चीज़ है, मैन मैन को खाएगा, तो ये पॉइंट गलत हो गया, ठीक है। तीसरा है, a food chain illustrate the number of each organism which are eaten by others.
जो फूड चेन है वो नंबर बताती है कि कितने एक पर्सन ने दूसरे पर्सन को खाया, ये नहीं है। ये फूड चेन ना बता के वो कौन बताती है, फूड वेब बताती है। फूड चेन ना बता के कौन बताता है, फूड वेब बताती है। तो तीसरा पॉइंट भी आपका गलत हो गया, क्योंकि फूड वेब में क्या होता है कि कोई भी आके किसी भी पर्सन को आके खा सकता है फूड वेब के अंदर, ठीक है। तो तीसरा पॉइंट भी आपका गलत हो गया। तो आंसर क्या बनेगा, option A is the correct answer, option A only is the correct answer. Next question, who has become who has become India's first women IPS officer to successfully complete the South Pole expedition? South Pole के ऊपर पहली महिला आईपीएस ऑफिसर जो है इंडिया की कौन सी बनी थी, और वो ये हैं, ये कौन है, अपर्णा कुमार जी। तो आंसर क्या बनेगा, सी ऑप्शन, अपर्णा कुमार जो हैं पहली महिला आईपीएस ऑफिसर हैं जो साउथ पोल के ऊपर गई थी, साउथ साउथ पोल के ऊपर गई थी। और अब one more question is there कि अगर आपसे पूछा कि पहला पर्सन बताओ, फर्स्ट पर्सन बताओ जो साउथ पोल के ऊपर गया था, तो उसका आंसर क्या बनेगा, दैट इज अमरसन। अमरसन पहले पर्सन थे जो आपके पहले साउथ पोल के ऊपर जाने वाले पहले व्यक्ति थे साउथ पोल के। South pole is 90 degree south जिसे आप कहते हैं। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि साढ़े छः छियासठ डिग्री साउथ के ऊपर हमारा जो है अंटार्कटिक सर्कल पड़ता है। लेकिन बात यह है कि अंटार्कटिक रीजन के अंदर भी जो है आप क्या करते हो, अंटार्कटिक अंदर जो है हमारे जो हमारा अंटार्कटिक कॉन्टिनेंट है वहाँ पर भी हमारा रिसर्च स्टेशन देखने को मिलता है। वो रिसर्च स्टेशन के नाम पूछे जाते हैं आपको पेपर में कई बार। दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री नाम है, और उसके बाद जो है भारती है, और एक है मैत्री। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, भारती और मैत्री, ठीक है। और प्लस एक ऐसा ही आर्कटिक सर्कल में है नॉर्थ साइड के ऊपर, साढ़े छियासी डिग्री नॉर्थ के ऊपर। तो आर्कटिक में हमारा जो रिसर्च स्टेशन है वो है हिमाद्री। और हमारे जितने भी national national polar research centre है, यानी कि जो हमारे पोलर एरियाज को सर्च करने के लिए जो हमारा इंडिया का सेंटर है वो कहाँ पे है, वो गोवा के अंदर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, C option, Aparna Kumar is the correct answer. Which of the following styles of painting belongs to the Maharashtra? Maharashtra के साथ जो है इनमें से कौन सी पेंटिंग जो है लिंक करती है, तो ये है वो पेंटिंग और इसका नाम क्या होता है, वारली। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन, वारली पेंटिंग जो है महाराष्ट्र के साथ लिंक करती है। और महाराष्ट्र का एक डांस फेमस है लावनी, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और मैं यहाँ पे बात करूँगा कलाम की, तो कलाम जो है ये पटना पटना स्कूल ऑफ पेंटिंग में आता है बिहार के अंदर, पटना स्कूल ऑफ पेंटिंग में देखने को मिलता है कलाम वाला, ठीक है। और मधुबनी की अगर मैं बात करता हूँ तो मधुबनी भी जो है बिहार के अंदर देखने को आपको मिलती है। और मेनली कौन से डिस्ट्रिक्ट में, मिथिलिया, मिथिलिया डिस्ट्रिक्ट में देखने को आपको मिलती है। और लास्ट रहेगा जी मिनिएचर। मिनिएचर पेंटिंग जो है स्टार्ट कहाँ से हुई थी, जो हमारे पाला पाल वंश था, पाल ऑफ बंगाल, इनके टाइम पे स्टार्ट हुई थी। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि जो है इसकी चरम सीमा कब थी, जेनिथ अपनी चरम सीमा के ऊपर कब था, मुगल मुगल पीरियड के अंदर, ठीक है, मुगल्स के टाइम पे। अगर आपसे पूछा कि मुगल स्कूल ऑफ पेंटिंग जो था वो कैसी थी, वो मिनिएचर पेंटिंग देखने को मिलती थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, Warli is the correct answer, क्योंकि महाराष्ट्र के ऊपर क्वेश्चन था, answer is D option.
Next question, which of the following disease can be transmitted from one person to another through tattooing? Tattoo जो हम करवाते हैं तो कौन सी बीमारी जो है uh, फैल सकती है जब आप अपने शरीर के ऊपर कोई भी चीज़ गुदवाते हो। तो वैसे टैटू जो होता है वो अच्छी दुकानों से ही करवाना चाहिए, कहीं राह चलते नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि उसमें क्या होता है कि ब्लड कॉन्टैक्ट देखने को आपको मिलता है और ब्लड कॉन्टैक्ट जब हो गया तो उसमें कौन कौन सी डिजीज़ हो सकती है। चिकनगुनिया नहीं, चिकनगुनिया तो जो है मच्छर फैलाता है आपका, और जो चिकनगुनिया वायरस होता है, और एडीज़ एजिप्टी जो है आपका मॉस्किटो है जो आपका एक जगह से दूसरी जगह तक ये मच्छर चिकनगुनिया फैलाता है। तो आंसर ए तो गलत हो गया। हेपेटाइटिस बी बिल्कुल जी ये जो है लीवर की प्रॉब्लम है, हेपेटाइटिस बी वायरस होता है फैलाता है। H I V AIDS human immuno virus जिसे आप एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम कहते हैं, ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। तो दूसरा और तीसरा पॉइंट आपके बिल्कुल सही है, क्योंकि ये दोनों जो हैं चीज़ें ब्लड के साथ लिंक करती हैं। तो आंसर क्या बनेगा, B option. Second and third option क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसमें ब्लड कॉन्टैक्ट देखने को आपको मिलता है हेपेटाइटिस बी और एच आई वी एड्स, और एच आई वी के अंदर जो है डब्ल्यू बी सी सेल जो है इफेक्ट देखने को मिलते हैं, और हेपेटाइटिस में लीवर की इन्फ्लामेशन देखने को मिलती है। सबसे डेंजरस जो है हेपेटाइटिस कौन सा है, वो सी है, और इसके अंदर मौत निश्चित होती है हेपेटाइटिस सी के अंदर। टाइम ले लेते हैं वो अलग बात है। तो answer is B option. Which protein protects the epithelial cell from the damage? Epithelial cell को डैमेज करने से बचाने के लिए कौन सा प्रोटीन इसमें से आता है? तो इसमें से जो प्रोटीन है जो हमें डैमेज होने से बचाता है उसका नाम क्या है, that is keratin. Keratin protein जो होता है ये किसमें होता है, स्किन के ऊपर भी होता है, हेयर्स के ऊपर भी देखने को मिलता है, और ये हमारे एपिथेलियल सेल्स को बचाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा, केराटिन प्रोटीन। और प्लस एक चीज़ और आपको बताता हूँ, इलास्टिन। इलास्टिन प्रोटीन वो होता है जो हमारी बॉडी की इलास्टिसिटी को बना के रखता है, जो हम कहते हैं ना मोटे पतला हो गए, वो इलास्टिन प्रोटीन के कारण देखने को मिलता है। कोलेजन प्रोटीन की अगर मैं बात करूँ तो ये हमारी बोन्स के अंदर देखने को मिलता है, और एनिमल वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा जो प्रोटीन रिच है वो कौन सा है, कोलेजन है। एक्टिन की बात करूँ, एक्टिन के साथ मायोसिन याद कर लो, एक्टिन और मायोसिन ये दो ऐसे प्रोटीन है जो मसल कॉन्ट्रैक्शन में आपको हेल्प करते हैं, मसल कॉन्ट्रैक्शन के अंदर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, D option, keratin protein is the correct answer. और यहाँ पे एक पॉइंट लिखा गया है, यहाँ पे एक चीज़ देखिए, मेलानिन। मेलानिन क्या होता है, मेलानिन एक पिगमेंट होता है जो हमारी बॉडी के अंदर जो है कलर फॉर्मेशन करता है। जितना ज़्यादा मेलानिन होगा उतना कलर उसका डार्क होगा, जितना मेलानिन कम होगा उससे उसका कलर उतना फेयर होगा। तो answer is D option, keratin protein. Next question है, in which city is the archaeological site of Surkotada, Surkotada situated? कौन सी सिटी में जो है सुरकोतदा जो देखने को आपको मिलता है? तो ये है जी कहाँ पे सुरकोतदा, ये है पॉइंट आपका सुरकोतदा का, ये ठीक है, ये है सुरकोतदा। और ये कौन सा है, गल्फ ऑफ कच्छ यहाँ पे पड़ रहा है, ये है राजस्थान, सॉरी ये पड़ता है गुजरात वाला पार्ट। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा, गुजरात के अंदर देखने को आपको मिलता है। और प्लस सुरकोतदा एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे हमें हॉर्स रिमेन्स देखने को मिलते हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि हॉर्स रिमेन्स हमें कहाँ पे देखने को मिलते हैं, वो है Surkotada. Answer is D option क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, D option. Clear, very important. और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक पार्ट है। इंडस वैली सिविलाइजेशन में एक जगह है यहाँ पे, और प्लस आईवीसी को जो है हम प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड भी कहते हैं, प्राक ऐतिहासिक वर्ड यूज़ किया जाता है और इसको ब्रॉन्ज एज के नाम से भी आप जानते हो क्योंकि ब्रॉन्ज यहाँ पे यूज़ होता था, कांस्य जिसे आप कहते हैं, और ये बनता था कॉपर और टिन से, ठीक है। सो अगर आपसे पूछा कि पहली मेटल कौन सी डिस्कवर हुई थी तो आप बोलेंगे कॉपर पहली बार डिस्कवर करी गई थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, Gujarat is the right answer. Next question है, कंसीडर द फॉलोइंग मिनरल्स, निम्नलिखित निम्नलिखित खनिजों पर विचार करें। तो कौन सा कौन सा खनिज जो है, नेक्स्ट देखते हैं, which of the following are the required by the human required by the human body for the contraction of the muscles. मांसपेशियों के uh, संकोचन के लिए इनमें से कौन सा प्रोटीन चाहिए होता है? तो देखिए जी, कैल्शियम, बिल्कुल कैल्शियम हड्डियों के लिए चाहिए, बोन्स के लिए बोन्स के लिए चाहिए होता है और ऑब्वियसली बात है मसल कॉन्ट्रैक्शन में भी आपको हेल्प करता है, तो ये तो पॉइंट बिल्कुल सही है। आयरन की बात करूँ तो आयरन जो होता है हीमोग्लोबिन में देखने को मिलता है और मायोग्लोबिन के अंदर देखने को आपको मिलता है, जिसके जिससे क्या होता है कि आपका ब्लड जो है ऑक्सीजन ऑक्सीजन जो है आपकी ट्रांसपोर्टेशन देखने को मिलती है और ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन होती है तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी मसल कॉन्ट्रैक्शन में आपको हेल्प करता है, तो ये भी आपका बिल्कुल सही पॉइंट है। सोडियम सोडियम भी जो है आपकी सोडियम आयन जो होते हैं ये भी आपकी मसल कॉन्ट्रैक्शन वगैरह करने को देखने को मिलता है। सोडियम के अलावा पोटाशियम भी आपका मसल कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करता है, तो ये तीनों ही आपके मसल कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करते हैं, तो one two three is the right answer बनेगा। पहले तीनों ही ऑप्शन आपके सही बनेंगे। Clear, answer is D option. Next question है, Which of the following governor generals introduced a code which provided the separation of revenue administration from the judicial administration? यानी कि राजस्व राजस्व डिपार्टमेंट को, प्रशासन को और न्यायिक प्रशासन को अलग करने वाले जो हैं वो गवर्नर जनरल वाइसरॉय कौन थे? और ये वो गवर्नर जनरल वाइसरॉय हैं जिन्होंने जमींदारी प्रथा जमींदारी प्रथा चलाया था, परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल, और जिनको आप father of civil service in India भी कहते हैं, तो वो है आपका Lord Cornwallis is the right answer. B option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। बाकी यहाँ पे जो ऑप्शन लिखे गए हैं जैसे कि फॉर एग्जांपल लॉर्ड वेलेस्ले लिखा गया है, लॉर्ड वेलेस्ले, तो लॉर्ड वेलेस्ले ने जो है सब्सिडरी अलायंस सब्सिडरी अलायंस जो है सिस्टम चलाया था, सब्सिडरी अलायंस सहायक संधि 1798 में, और पहली स्टेट जो जो है साइन किया था that was Hyderabad. Hyderabad was the first state जिन्होंने लॉर्ड वेलेस्ले के साथ साइन किया था। विलियम बेंटिंक की अगर मैं बात करूँ तो विलियम बेंटिंक पहले गवर्नर जनरल हमारे इंडिया के बने हैं, first governor general of India 1833 के अंदर। और प्लस एक चीज़ और है, जो विलियम बेंटिंक है उनका नाम जो जुड़ता है वो जुड़ता है सती प्रथा को बैन करवाने में इनका बड़ा, बड़ा हाथ है, 1829 में किया गया था। और इंग्लिश एजुकेशन को लगाने के लिए इन्होंने जो है बहुत काम किया है। लेकिन father of English education in India कौन किसे कहते हैं? लॉर्ड मैकॉले को कहते हैं, क्योंकि रिकमेंडेशन मैकॉले की थी, लगाया बेंटिक ने था। वॉरेन हास्टिंग की बात करें तो ये जो है पहले गवर्नर जनरल बने थे हमारे, इसके बंगाल के बने थे, और इनके टाइम पे ही हमारा रेगुलेटिंग एक्ट सेवनटीन सेवनटीन सेवेंटी थ्री पास किया गया था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, Lord Cornwallis is the correct answer, B option.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following substances is used as substitute for chlorine in bleaching. यानी कि इनमें से कौन सा जो ऐसा, आ, जो, आ, इन, इनमें, आ, कौन सा सब्स्टिट्यूट है जो आपका क्लोरीन में, फॉर क्लोरीन इन ब्लीचिंग जो है काम किया जाता है क्लोरीन इन ब्लीचिंग, तो वो है आपका हाइड्रोजन परऑक्साइड। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, C option is the right answer, C option hydrogen peroxide use किया जाता है। और अगर आपसे सिंगल क्लोरीन पूछा जाए तो क्लोरीन जो है वाटर प्यूरिफिकेशन में आपको हेल्प करता है, वाटर प्यूरिफिकेशन में, ये चीज़ आपको याद रखनी है। क्लियर, आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा, दैट इज हाइड्रोजन परऑक्साइड। और हाइड्रोजन परऑक्साइड का अगर पूछा जाए सिंबल एच टू ओ टू जिसे आप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following bodies doesn't mention in the constitution. इनमें से कौन सी संविधान के अंदर उल्लिखित नहीं है, अ, कौन सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, कौन सी ऐसी बॉडीज़ हैं वो लिखित नहीं है, मतलब लिखा नहीं गया, लिखा नहीं गया तो इसका मतलब नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, जिनका जो गठन किया गया है वो हमारे संविधान के लागू होने के बाद किया गया है। तो जैसे कि फर्स्ट है national development council. National development council जो बनी थी छः अगस्त उन्नीस सौ बावन को बनी थी। जितने भी प्लानिंग कमीशन के डिसीजन होते थे ये फाइनल करते थे, तो ये तो ऑप्शन आपका गलत हो गया। प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन भी आपका पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को बना था, बाद में जाके ये जो है आपका, अ, जो है नीति आयोग बन गया था। NITI Aayog that is first, first of Jan two thousand thirteen, two thousand thirteen fourteen, Modi ji आए थे फोर्टीन में, तो फिफ्टीन को एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को जो है नीति आयोग बना था। ठीक है, नीति आयोग। जोनल काउंसिल की अगर मैं बात करता हूं तो जोनल काउंसिल जो है ये बनाए गए थे स्टेट ऑर्गेनाइजेशन एक्ट के द्वारा। स्टेट ऑर्गेनाइजेशन एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के अंदर जो है ये लिखा गया है। ये जोनल काउंसिल तब बनाए गए थे और जोनल काउंसिल भी आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, ये एक एडवाइजरी बॉडी है। और जोनल काउंसिल कित कौन सी है, नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है, वेस्टर्न है और सेंट्रल वाली है। ये पांचों जो हैं ये मीटिंग है और इसके अंदर जो है यूनियन होम मिनिस्टर जो है इनको, यूनियन होम मिनिस्टर जो है इसको चेयर करते हैं और चेयरमैन होते हैं और वाइस चेयरमैन होते हैं जो भी आपके वो, अ, रिस्पेक्टिव, अ, जो स्टेट्स होती हैं, रिस्पेक्टिव स्टेट्स होती हैं उनके सीएम। ठीक है, और रोटेशन बेसिस के ऊपर चलता रहता है और एक सीएम का जो वाइस चेयरपर्सन होता है वो एक साल के लिए देखने को मिलता है। लेकिन बात यह है कि एक छठी भी जो है आपकी जोनल काउंसिल बनाई गई थी, वो थी नॉर्थ ईस्ट काउंसिल, जो आपका, अ, नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल एक्ट नाइनटीन सेवेंटी टू द्वारा बनाई गई थी। तो अभी हमारे देश में सिक्स सिक्स, अ, जोनल काउंसिल हैं। स्टेट और ऑर्गेनाइजेशन एक्ट द्वारा पांच बनाई गई हैं, नॉर्थ ईस्टर्न वाली जो है नाइनटीन सेवेंटी टू के अकॉर्डिंग बनाई गई थी, वो छठी वाली थी। तो इसमें तीनों ही जो है आपकी क्या है कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखी गई, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। तीनों ही आंसर बनेंगे one two three, that means ये तीनों ही आपके कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखी गई। Next question, which river is known as the lifeline of Sikkim. मतलब इनमें से कौन सी नदी है जिसे आप सिक्किम की लाइफलाइन कहते हैं, तो वो है तीस्ता रिवर। क्या कहते हैं, तीस्ता रिवर को कहते हैं। नेक्स्ट है Lavani is the combination of song and dance is associated with the state of. Lavani जो डांस है ये कौन सी गेम के साथ, जो कौन सी स्टेट के साथ संबंधित है, मैंने अभी आपको बताया था महाराष्ट्र के साथ संबंधित है।
नेक्स्ट है an arid rain shadow desert and the driest desert Mojave desert is in, यानी कि मोजेव डेजर्ट जो है बहुत ड्राइएस्ट डेजर्ट है, सूखा डेजर्ट है और रेन शेडो डेजर्ट है, मतलब उसके अंदर अब पानी वगैरह की कमी है। और ये कहाँ पे कौन सी जगह के ऊपर देखने को मिलता है? नॉर्थ अमेरिका के अंदर देखने को आपको मिलता है। और इंडिया में कौन सा डेजर्ट है? That is Thar desert. India में कौन सा डेजर्ट है? थार डेजर्ट, राजस्थान में, ठीक है। नेक्स्ट है the first leader of the opposition in independent India was, पहले अपोजिशन लीडर जो है इंडिया में कौन थे? वो थे ए के गोपालन, ए के गोपालन, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो ये तो फटाफट आंसर फटाफट देते रहो क्योंकि क्विज है ये। नेक्स्ट है कोयना डैम जो है ये कौन सी स्टेट में है? कोयना डैम जो है स्टेट में है महाराष्ट्र के अंदर देखने को मिलता है। नेक्स्ट है workshop and exhibition on bamboo a wonder grass was held in which state और यूटी, मतलब एक वर्कशॉप हुई थी बैम्बूज के लिए, वो कौन सी स्टेट और यूटी में देखने को मिली थी? ये देखने को मिली थी जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। सो जम्मू कश्मीर के अंदर जो है यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू कश्मीर के अंदर देखने को मिला था और इसमें जो है जम्मू कश्मीर के अलावा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन भी शामिल था, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन भी जो है आपका इसके अंदर शामिल था। लेकिन हुआ किसने करवाया था? जम्मू एंड कश्मीर ने करवाया था। Very important question. नेक्स्ट है in island development agency the meetings are chaired by which union minister, मतलब कौन से यूनियन मिनिस्टर द्वारा जो है इन आइलैंड डेवलपमेंट एजेंसी की मीटिंग्स को चेयर किया जाता है? ये करते हैं अमित शाह। अमित शाह कौन है? हमारे home affairs minister, the minister of home affairs. ये चीज़ आपको याद रखनी है, minister of home affairs is the right answer, minister of home affairs. Clear. Next, which global telecommunication companies arms has launched a new privacy focused search engine called One Search recently? One Search जो है आपका इंजन किसने आ, कौन सी कंपनी ने जो है ग्लोबल टेलीकम्युनिकेशन ने लगाया है? ये अमेरिका की कंपनी है, अमेरिका की कंपनी है दैट इज़ वेरिजोन। इसके अकॉर्डिंग जो है आप कुछ भी जो है अपना जो भी डेटा है वो स्टोर नहीं किया जाएगा। जो आप सर्च करते हो, जैसे हम गूगल पे सर्च करते हैं तो हमारा डेटा स्टोर हो जाता है कि हाँ हमने हिस्ट्री में चल, च, चला जाता है। तो इस तरीके से जो है वेरिजोन ने ये किया हुआ है कि हाँ आप प्राइवेसी आपकी फोकस रहेगी कि आप सर्च क्या करते हैं वो आपके साथ ही रहेगा। तो वेरिजोन ने वन सर्च जो है ये लॉन्च किया है आपका इंजन। नेक्स्ट है which state organise the world's longest awareness human chain for more than 18,000 kilometre recently. 18,000 kilometre की एक चेन बनाई थी लोगों ने और ये किसके लिए बनाई थी? जल जीवन हरियाली, जल जीवन हरियाली कैंपेन के लिए, जल जीवन हरियाली कैंपेन के लिए। और ये कैंपेन कहाँ पे देखने को मिली थी? ये कैंपेन देखने को मिली थी बिहार के अंदर। और ये कैंपेन किसके लिए थी? ये कैंपेन थी जो है आपके क्लाइमेट और सोशल क्लाइमेट और सोशल इल को दूर करने के लिए, यानी कि सामाजिक जितने भी दुर दुर्व्यवहार करते हो, क्लाइमेट जो हमारा वातावरण है और डाउरी और चाइल्ड मैरिज को भगाने के लिए, ख़त्म करने के लिए ये चीज़ें करी गई थी। ये बिहार में क्या था, जल जीवन हरियाली एक कैंपेन लॉन्च करी गई थी।
नेक्स्ट है the new vice chief of army staff India is, vice, vice chief कौन है? एस के सैन, एस के सैनी, एस के Saini. Next, humanoid robot which was recently unveiled by the Indian Research Space Research Organisation. ISRO द्वारा पहला ह्यूमन रोबोट जो है वो कौन बनाया गया है? वो है व्योम मित्रा। क्या है? व्योम मित्रा, ये भी आपको याद रखना है। और ISRO that is Indian Space Research Organisation 15 अगस्त 1969 को इसकी जो है ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी और इसके बेंगलुरु हेडक्वार्टर थे और इसरो के चेयरपर्सन कौन है? के सिवान है इस टाइम पे। ये चीज़ ध्यान रखिए जी आप, आंसर आपका आंसर बनेगा व्योम मित्रा। नेक्स्ट है which country discontinued the ozone depleting chemical hydrofluorocarbon 141 B recently. मतलब ये जो है किस कंट्री ने बैन किया है कि जो आपका हाइड्रोकार्बन नहीं यूज़ करना, तो ये है इंडिया ने किया है। और मैंने आपको बताया हुआ कि इन जो total overall six green house gases है जो आपके ओजोन होल में रिस्पॉन्सिबल होती हैं, chlorofluorocarbon, hydrofluorocarbon, carbon dioxide, methane है और नाइट्रस ऑक्साइड है एन टू ओ जिसे आप लाफिंग गैस कहते हैं, और है एक सल्फर हेक्साफ्लोराइड। ये सिक्स ग्रीन हाउस गैसेज हैं जो देखने को मिलती हैं, आपके ओजोन डिप्लीट करती हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी? हाइड्रोफ्लोरोकार्बन किसने बैन किया है? इंडिया ने बैन किया है। Next question, which country recently became the first in South Asia to introduce e passport? E passport issue करने के लिए पहली कंट्री कौन सी थी? वो थी बांग्लादेश। कौन सी थी? बांग्लादेश। और बांग्लादेश की सीएम कौन है? That is Sheikh Hasina. Answer is Bangladesh. Next है which Indian state is set to use facial recognition software for the local body election for the first time in the country. मतलब कौन सी स्टेट ने जो है पहली बार फेशियल रिकॉग्निशन के लिए सॉफ्टवेयर बनाया है और इलेक्शंस के लिए, लोकल बॉडी इलेक्शंस के लिए, तो वो कौन सी स्टेट है? That is in Telangana. Telangana के अंदर ये चीज़ देखने को मिली है और अप्रॉक्सीमेटली जो है दस सिलेक्टेड पोलिंग स्टेशन है उसमें देखने को आपको मिला है। इंडियन स्टेट जो है आपकी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रही है और आंसर इज तेलंगाना। नेक्स्ट है Indian India signed an MOU with the World Bank for the agriculture business for the rural transformation and project of which state? मतलब कौन सी स्टेट के साथ जो है वर्ल्ड बैंक और जो है इंडिया एक एमओयू साइन कर रहे हैं, वो है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र स्टेट के साथ, महाराष्ट्र स्टेट के साथ। और इसमें दो सौ, दो सौ दस मिलियन, बिलियन नहीं मिलियन, मिलियन डॉलर दिया गया है एग्रीकल्चर को प्रमोट करने के लिए। तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी आप मेरा कोर्स परचेज कर सकते हैं, हमारा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स और बीजीएस थियरी कोर्स जो है आप परचेज कर सकते हैं। ये थियरी कोर्स है, ये एमसीक्यू कोर्स है, आप कोई भी कोर्स परचेज कर सकते हैं। अगर आप बिगिनर हैं तो थियरी कोर्स परचेज कीजिए और अगर आपको थियरी पता है तो एमसीक्यू कोर्स परचेज कीजिए। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा। अदरवाइज आप प्ले स्टोर से जो है StudyIQ ऐप डाउनलोड कीजिए और आप मेरे कोर्स को परचेज कर सकते हैं। तो क्या करना पड़ेगा, जैसे ही आपको होम पेज नजर आएगा आपको, ठीक है, तो होम पेज को थोड़ा सा ऐसे स्क्रॉल करना है आपको, बेस्ट सेलिंग कोर्स में भी आपको हल्का सा स्क्रॉल करना है तो आपको ये चीज़ नजर आ जाएगी। क्लियर।
और बाकी यही है जी टेन थाउजेंड MCQs का कोर्स और ये है हमारा GS कोर्स, और इसमें कूपन लगाएंगे वी आई पी फाइव हंड्रेड तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। और आप मुझे इन सोशल मीडिया के साथ जुड़ सकते हैं, ये डिफरेंट सोशल मीडिया है। मैं इंस्टाग्राम के ऊपर काफ़ी हाईली एक्टिव रहता हूँ। पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, फेसबुक के ऊपर और जीमेल आईडी के ऊपर मुझे आप अपने डाउट, अपने पेपर वगैरह मुझे सेंड कर सकते हो। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.